हेलो एजुकेटर्स, कैसे आप सभी? स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel cyber hub पे। और आज की वीडियो बहुत खास होने वाली है क्योंकि आपके लिए एक स्पेशल प्राइस प्राइस किस वजह से? क्योंकि अब मेरे अंदर आ गई है एबिलिटी आप लोगों से बात करने की, आप लोगों को ऐसा प्राइस देने की जो एबिलिटी मैं पहले नहीं कर पाता था। आज की वीडियो में आपको खास मजा आने वाला है और लोग समझ भी जाएंगे कि ये वीडियो किन के लिए है। I am smart. तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। टीचर्स, अगर मैं बात करूं, आप लोग हमेशा एक चीज पूछते हो, सर प्राइस प्राइस प्राइस। आज मैं आपको एक ऐसा स्पेशल प्राइस देने वाला हूं कि जो लोग आपको ये कहते हैं कि सर आप हमें दूसरे की कोटेशन दिखा दीजिए, या आप डायरेक्टली अगर मैं बोलूं तो बहुत सारे टीचर्स ऐसा करते हैं जो एक से तीन चार जगह इंक्वायरी करते हैं और वो आपका हक भी है और आप बिल्कुल करें, इस चीज के आपको कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन वो लोग जब आपको कहते हैं कि सर उसने क्या प्राइस दिया है, I can guarantee कि मैं आपसे बेस्ट प्राइस दूंगी। तो आज पहले हम उसी बेस्ट प्राइस की बात करते हैं। I just hate best price. पता नहीं लोग बेस्ट प्राइस बेस्ट प्राइस क्यों करने लग जाते हैं। आपको प्राइस देना है आप दे दीजिए। अगर आप मैक्सअप विदाउट ओपीएस की बात करेंगे तो सर ये है एक लाख पच्चीस हजार रुपए का इंक्लूसिव जीएसटी एंड डिलीवरी। अगर मैं बात करूं विद ओपीएस की तो सर ये है एक लाख पचपन हजार विद जीएसटी एंड डिलीवरी। सीधी बात, नो बकवास, क्योंकि आराम से यहाँ पे कोई रहता है और यहाँ पे रखने के लिए मेरे को एबिलिटी चाहिए। एबिलिटी के पास भी अगर ये ताकत है तो अब वो इससे प्राइस कम दे और बात करे कि हाँ वो टीचर्स के लिए सपोर्ट एंड सर्विस की बात करता है। सर अगर आपको ये वाला प्राइस चाहिए, अगर आप फील करते हैं कि सिर्फ आपको प्राइस चाहिए और बॉक्स सेलिंग पे काम करते हैं, तो आपको ये कोटेशन दिखाने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्टली बोलिए कि हमने सागर से बात करी थी, या सागर की वीडियो ही बोल दीजिए। अगर वो इससे पाँच हजार रुपये कम करके दे तो आप बिल्कुल ले लीजिए, कोई इशू नहीं है। मज़ा तब आता है काम करने का जब सामने वाले को भी ये पता लगे कि वो क्या काम कर रहा है और सामने वाला भी वो काम कर सकता है, बट वो उसकी एबिलिटी थी कि वो कर <laughs> नहीं रहा था। तो यहाँ पर एक बात हुई छोटी सी, जो कि मैं आपको प्राइसिंग की अगर बात बताने वाला था, तो यहाँ पे डायरेक्टली मैंने प्राइसिंग को लेकर साइड करा। अब दूसरी बात करते हैं जो आती है सर्टिफिकेट की। अगर मैं सच बताऊं तो इन सर्टिफिकेट से आप
ये ले, ये जाके दिखा उनको, देखता हूं कैसे नहीं देते हुए दाखिला। जा जाके दिखा, जाना। निकम्मे हो तुम लोग। ये जाकर तामपत्र दिखाया नहीं तूने?
दिखाया, दिखाया ये तामपत्र। क्या दिया कचरे के डब्बे में फेंक दो इस तामपत्र को।
एक्चुअल में सर्टिफिकेट से कुछ फर्क नहीं पड़ता है सर, फर्क पड़ता है कि आपने उस टीचर को क्या सर्विस दी। अगर मैं बात करूं इस शब्द का सर्विस का, तो आप एक चीज समझिएगा कि कुछ पुरानी वीडियोस पे अगर जाएंगे तो ये जो सर पे जो टोकरा लेके चले हुए हैं सर्विस का, बेस्ट सर्विस बेस्ट सपोर्ट, जब मैंने अपनी वीडियोस बनानी शुरू करी थी, जब मैं सीओडी करने लगा था, जब मैं आपको सर्विस ऑन द सपोर्ट देने लगा था, तब ये लोग हंसते थे <laughs> सर पैनल तो बेचो। लेकिन आज ये उसी चीज पर आए। क्यों? क्योंकि पहले मैं भी एक टीचर रह चुका हूं और मुझे वो पेन एरिया, मुझे वो पीड़ा पता थी कि टीचर्स कहाँ पे आके परेशान होते हैं। मैंने स्टार्टिंग से उसे बात करा, सर्विस का टोकरा चलो आज इन्होंने अपने सर पर लिया, मुझे बहुत खुशी है कि एटलीस्ट जो टीचर इनको पे कर रहा है उसको उतनी सर्विस तो मिल रही है। अब आप दूसरा बेड़ा उठा लीजिए सर, अगर आप कुछ बोल रहे हैं, आप सच बता के भी बेचना शुरू करो, आप यकीन मानो आपको बहुत सुकून मिलेगा, आप बहुत हल्का फील करोगे। You know आप लोग बेच तो देते हो लेकिन उसके अंदर सच्चाई है कि नहीं है ये बाद में आपको पता लगता है। आज मैं आपको एक चीज का और बताता हूँ। आप लोगों को ये कहा जाता है कि हमारे कंपनी के साथ ये रिलेशन है या उसके साथ वो रिलेशन है। कोई भी कंपनी, कोई सी भी कंपनी उठा के देख लो, चाहे वो कोई भी कंपनी हो, ए से लेकर जेड तक, कोई किसी की सगी नहीं है। अगर आज मैं एक कंपनी का पैनल बेच रहा हूं, अगर मैं आज उसको बंद कर दूं तो एक कंपनी वाले मेरे से वैसे ही बात करेंगे जैसे वो किसी और से करते हैं, क्योंकि सामने वाले को अगर मेरे से फायदा हो रहा है तो वो मेरे से वैसे बात करता है, और अगर सामने वाले को मेरे से फायदा नहीं हो रहा तो वो वैसे बात करेगा जैसे वो दूसरों से करता है। तो जब आप एक पैनल परचेज करते हैं, आपको ये देखना होता है कि आपका जिससे आप परचेज कर रहे हैं, जिसको आप डीलर कहते हैं टीचर्स, उसका आपके साथ कैसा रिलेशन है। दूसरों के लिए आपने बहुत सारी वीडियोस ऐसी देखी होंगी, अगर आपने कभी ऑब्जर्व कराना, हमेशा कोई कस्टमर कहता है, टीचर कभी भी कस्टमर नहीं होता, वो एक गुरु है। टीचर एक टीचर ही रहता है। आपने उन लोगों ने बोल दिया कि हमारे कस्टमर को ये सर्विस दी, क्या बेच रहा है भाई जो तू दूसरे को कस्टमर समझ रहा है। एक बार उसको टीचर समझ के देख, फिर तेरे को पता चलेगा कि तेरे को अंदर से कितनी खुशी होती है। ठीक है, अब यहाँ पर एक बात हुई प्राइसिंग की, एक बात हुई सर्टिफिकेट की। अब बात करते हैं क्या आप अगर उनके पास पैनल खरीदने चाहते हैं, दस तरीके के पैनल लगा रखे, ऑब्वियसली बात है मेरे पास भी चार तरीके के पैनल हैं, लेकिन मैं कभी किसी को ये प्रेशराइज नहीं करता कि नहीं सर आप ये ले लीजिए। मेरा काम आपको सच बताना है, एंड्रॉइड 11 ये है, एंड्रॉइड 11 ये है, इसके अंदर ये फीचर्स है, इसके अंदर ये फीचर है। सर्विस की बात मैं क्यों नहीं करता, क्योंकि सारे कंपनी वाले एक जैसे हैं। अगर मुझे सर्विस देनी है तो अपने दम पे देनी है, आराम से, दर्द वहां पे भी हो रहा है। <laughs> तो सर्विस अगर मेरे को देनी है तो मुझे अपने दम पर देनी है, ना कि कंपनी। हाँ, कंपनी सर्विस एंड सपोर्ट बिल्कुल देती है, लेकिन वो रिस्पॉन्स करती है पांच दिन में, दस दिन में, तो क्या टीचर की क्लास बंद रहेगी? कभी भी नहीं रहती। अब अगर मैं बात करूं कुछ स्मार्ट लोग या ओवर स्मार्ट, वो क्या कह रहे हैं, सर एक क्वेश्चन और है, अभी मार्केट में चल रहा है 11, सर हमारा 13 है। सर मैं आपके पास ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूं जिसमें टीचर्स को मैं ये पहले से बता चुका हूं कि 11 के हार्डवेयर में और 13 के हार्डवेयर में बहुत फर्क है। अगर कोई 11 के अंदर फर्मवेयर को अपडेट करके 13 बना के बेच रहा है तो मैं आपसे चाहूंगा कि आप उससे कुछ क्वेश्चन कर लें, ताकि जो आप अपना कीमती पैसा है, जो हार्ड अर्न मनी है, वो जब परचेज कर रहे हैं सामान तो वो पता लगे क्या वो सही जगह लग रहा है कि नहीं लग रहा है। क्वेश्चन नंबर एक की अगर मैं बात करूं, क्वेश्चन नंबर एक की अगर मैं बात करूं तो सर इसमें प्रोसेसर कौन सा है? अभी इसके अंदर 2.0 क्वाड कोर है। अगर 13 की मैं बात करूं 2.4 ओक्टा कोर प्रोसेसर आने वाला है। उनके पास ब्रोशर होगा ऑफिशियली एंड्रॉइड 13 का, तो उसमें आप ये चीज उनसे पूछिए कि सर आप ये क्यों नहीं बता रहे हैं कि इसमें ये है। अब अगर मैं बात करूं प्रोसेसर की, आठ जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस G B S S D आने वाली है उसमें, ठीक है, ये मिल जाएगा क्योंकि ये आप एंड्रॉयड का जो मदरबोर्ड है उसके अंदर चिपसेट बदलवा दीजिए, आठ एक सौ अट्ठाईस आ जाएगा। क्या ये गूगल सर्टिफाइड है? क्या ये ई डी एल ए है? चिपसेट बदलने से ये सर्टिफिकेट नहीं मिलेंगे, लेकिन क्या ये दोनों चीजें इसके अंदर हैं? तीसरा अगर मैं बात करूं, इसके अंदर 40 टच पॉइंट्स हैं, एंड्रॉयड 13 में 50 टच पॉइंट्स हैं। क्या आपके टच पॉइंट्स चेंज हुए? वो वैसे के ही वैसे रह गए। और अगर मैं पीछे जाके एक बात और करूं यहाँ पे प्रोसेसर की, तो यहाँ पे उनके पास जीपीयू ग्राफिक, इसमें माली जी फिफ्टी टू है, ठीक है। अभी कौन सा आएगा? माली 610। क्या ये ग्राफिक यूजर इंटरफेस आपके पास है? तो सर एंड्रॉयड 11 और एंड्रॉयड 13 की जो कि स्पेसिफिकेशन अलग-अलग है, उसकी एक वीडियो मैं बना चुका हूं, एक बार आप उसको जरूर देखें। और कोई अगर आप पैनल खरीद रहे हैं तो वो लोग ओवर स्मार्ट हैं, आप मत बनिए ओवर स्मार्ट, क्योंकि पैसा आपका हार्ड अर्न मनी है। आपको कैसे करना है, किससे परचेज करना है, ये डिसीजन हमेशा आपका रहता है। बट सही सामान खरीदना, ये आपको देखना है कि आप सही सामान खरीद रहे हैं कि नहीं खरीद रहे। इन सब के बाद अगर मैं बात करूं तो जो आप लोग हमेशा एक पूछते हो ना, सर प्राइस, सर ले लो, ये रहा प्राइस। इस पे अब आपको ये तय करना है कि सर्विस मेरे को कैसी मिलेगी, क्योंकि आपके अंदर से खुद आवाज आ जाएगी कि जब सामने वाला पैसा कमा ही नहीं रहा और कमा रहा है तो बहुत मिनिमम कमा रहा है, तो वो मेरे को कैसी सर्विस एंड सपोर्ट प्रोवाइड करेगा। तो अगर मैं बात करूं तो समर सीजन, गर्मी बहुत है, घर से बाहर निकलने की जरूरत नहीं है, छुट्टियां वैसे चल रखी हैं, जिससे आपका लगाव है उसे आप घर से ही बैठ के वीडियो कॉल पे टेक्नोलॉजी का यूज करें। और अगर आप चाह रहे हैं पैनल परचेज करना और अगर आपको प्राइस का इशू आ रहा है तो प्राइस यहाँ पर लिखा है, क्योंकि अब मेरे अंदर है एबिलिटी और <laughs> मजा आ गया यार आज, है ना? आई मिस यू। अगर बात करें तो प्राइस की, प्राइस मैंने आपको लिख के दिया है, आप फोन करें, मनीष से बात करें या मेरे से बात करें, आपको प्राइस मिल जाएगा। आशा करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। छोटी रखी थी और टू द पॉइंट रखी थी, क्योंकि मस्ती मजाक में आपको मैंने सीरियसली बहुत सारी चीज़ें समझाई हैं जो आपको समझ में आ जाएंगी। तब तक के लिए नमस्कार।